हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। एक नए प्लांट केयर के साथ आई हूँ फ्रेंड्स। आज का जो हमारा प्लांट है वो है Dieffenbachia, इसे डम केन भी कहते हैं। आज इस प्लांट की देखभाल तो शेयर करूँगी ही, साथ में फ्रेंड्स मैं आप लोगों को गुड़हल के पौधे में अगर आपके फूल का जो साइज़ है वो छोटा हो रहा है और ज़्यादा फ्लावरिंग भी नहीं हो रही है और इस ये जो फूल है उसका साइज़ भी छोटा हो रहा है, तो क्या ऐसा खाद डालें जिसके डालने से आपके प्लांट की जो ये सारे प्रॉब्लम्स है वो ठीक हो जाए, ज़्यादा फ्लावरिंग भी हो, कलर भी ठीक हो जाए, साइज़ भी बड़ा हो। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें फ्रेंड्स और लाइक करें अगर पसंद आए आप लोगों को प्लांट वीडियो तो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें बेल आइकन दबाकर, ताकि मेरे सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स ये है Dieffenbachia का प्लांट, इसे डम केन भी कहते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत तो दिखता ही है, उतना ही जहरीला भी है। तो काम जब भी करते हैं इस प्लांट के ऊपर बहुत सावधानी से करें। ये बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट है, बहुत ही खूबसूरत हाउस प्लांट भी है और इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। इसकी 20 तरह की वैरायटीज़ होती हैं और कलर वेरिएंट्स आप लोगों को अलग अलग मिल जाएंगे इन प्लांट्स में। पत्तों के साइज शेप अलग होते हैं, रंग भी अलग होता है, कलर कॉम्बिनेशंस अलग अलग तर, तरह के मिल जाएंगे आप लोगों को और कटिंग से आप लोग बहुत आसानी से लगा सकते हैं इन प्लांट्स को। इन प्लांट्स को बस ध्यान रखें कि फ्रेंड्स ये जो प्लांट है ये इंडोर आउटडोर दोनों जगह चल जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कड़ी धूप में अपने प्लांट को ना रखें, वरना जो पत्तियां होती हैं वो बर्न होने लगती हैं, जलने लगती हैं Dieffenbachias की। और आप इसे पार्शियल शेड में रख सकते हैं। कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि दो तीन घंटे की धूप सुबह की दिखा दें, उसके बाद आप इसे शेडेड एरिया में रख दें या फिर ऐसी जगह में ही रख दें जहाँ पे इसे सुबह की हल्की धूप मिल जाती है और फिर बाकी का टाइम इसे छाया मिलती रहे। तो वैसे कंडीशन में ये बहुत अच्छी तरह से सर्वाइव करता है। ये एक मॉइस्चर लविंग प्लांट है, ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट है फ्रेंड्स। तो ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर बनाए रखने के लिए इस प्लांट में पानी का छिड़काव ज़रूर कर दिया करें दो तीन बार, ज़्यादा से ज़्यादा दो बार कर दिया करें आप लोगों को अगर वक्त मिलता है तो। तो ये प्लांट बहुत तरह अच्छी तरह से ग्रो करते हैं। बात करूँ इसकी पॉटिंग मिक्स की फ्रेंड्स, तो आप सिर्फ इसे मिट्टी में लगा सकते हैं, गोबर की खाद में। और अगर मिट्टी का पॉट आप इस्तेमाल करते हैं इस प्लांट को लगाने के लिए तो ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है इन प्लांट्स की। और इन प्लांट्स की बात करूं, कटिंग से आप लगा सकते हैं। कटिंग से एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स बन जाते हैं। और इन प्लांट्स को फ्रेंड्स आप पानी की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा पानी ना दें, क्योंकि इन इन प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं, इस प्लांट के रूट्स को पानी बहुत ज़्यादा बिल्कुल पसंद नहीं है। ज़्यादातर जो पौधे होते हैं डेफिनबेकियाज के और ऐसे भी जितने भी प्लांट्स होते हैं फ्रेंड्स, उनके मरने का ज़्यादा जो रीज़न होता है, कारण होता है, ज़्यादातर वो ओवर वाटरिंग ही होता है, ज़्यादा पानी की वजह से होता है। तो इसकी मिट्टी जब सूखने लगती है ऊपर की एक दो इंच, तभी इसमें पानी डालें और इन प्लांट्स की मिस्टिंग ज़रूर कर दें तो खुश रहते हैं ये प्लांट। और खाद के लिए फ्रेंड्स इसमें कोई ऐसी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। खाद की जब आप रिपोर्टिंग करते हैं प्लांट को, जब प्लांट को नया प्लांट लगाते हैं साथ में, तो आप सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट दोनों में से कोई भी, जब कोई भी खाद आप डाल ही देते हैं, डालते हैं तो उसको फिर आप दो महीने के बाद, दो ढाई महीने के बाद ही किसी भी प्लांट में फिर से खाद देना चाहिए। और डेफिनबेकियाज को बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। ये पत्तों वाले प्लांट्स हैं तो नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र जो होते हैं वो लीफी प्लांट्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं। नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र डालने से प्लांट में पत्तियां बहुत आती हैं। तो आप अगर आप डालना चाहते हैं कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र तो बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र एन पी के है जो हर तरह के रेशियोज़ में आता है। तो बैलेंस रेशियो वाला जो कोई भी रेशियो वाला फ्रेंड्स आप डाल सकते हैं अगर नहीं है इन केस आपके पास तो, लेकिन अगर बैलेंस रेशियो वाला हो तो अच्छा रहता है। जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, तो वो आप डाल सकते हैं एक चम्मच एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके इसके पत्तों पे स्प्रे कर दिया करें और बाकी पानी जो है इसके मिट्टी में डाल दें। तो ये आप हर 20 से 25 दिन में कर सकते हैं। और ऊपर से आप फ्रेंड्स गोबर की जो खाद आप डालना हो अगर, तो वो आप दो से ढाई महीने में डाल सकते हैं। तो प्लांट अच्छी तरह से ग्रोथ करता रहता है। और अगर आपका प्लांट लेगी होता जा रहा है, बहुत लंबा हो रहा है, पत्तियां कम आ रही हैं, तो उसकी कटिंग कर दें। कटिंग करने का सबसे अच्छा सीज़न जो होता है फ्रेंड्स वो होता है स्प्रिंग सीज़न। तो उस समय आप कर सकते हैं, जो कि अभी चल रहा है फरवरी के महीने में, फरवरी मार्च के महीने में फ्रेंड्स। मौसम अभी ठंडा भी है, बहुत ज़्यादा गर्माहट भी नहीं है, तो कटिंग कर सकते हैं। और इस टाइम पे आप इस प्लांट की रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं। और इस प्लांट को हमेशा तीन से दो से तीन साल के बाद गमला चेंज कर देना चाहिए इस प्लांट का फ्रेंड्स, क्योंकि इसकी रूट्स बहुत बड़ी बड़ी होती हैं। तो अगर रूट अगर इसका बाउंड हो जाता है तो न्यूट्रिशन लेना बंद कर देते हैं ये प्लांट्स। मिट्टी ज़्यादा रहेगी तो भी ग्रोथ अच्छी सी होगी। तो आप रिपोर्टिंग कर दिया करें उस हिसाब से। और फिर बताती हूँ, ये तो बात हो गई थी फ्रेंड्स, बात हो गई Dieffenbachia की। और इसकी बीस तरह की वैरायटीज़ होती हैं। बहुत सुंदर प्लांट है, बहुत खूबसूरत ornamental house plant है, आप लोग भी लगाएं। अब बात करते हैं hibiscus की। तो गुड़हल में आप फ्रेंड्स महीने में एलम, जिसे फिटकिरी कहते हैं हिंदी में फ्रेंड्स, वो आप डाल सकते हैं। एलम जो होता है वो मिट्टी को एसिडिक बनाता है।
और वो आप जैसे कि इतना बड़ा गमला है फ्रेंड्स 10 से 12 इंच के गमले में आप एक बड़ा टुकड़ा इसकी मिट्टी में गाड़ सकते हैं और पानी ज़रूर डाल दें डालने के बाद। और अगर ऐसा नहीं कर पाते हैं तो फ्रेंड्स उसका पाउडर भी डाल सकते हैं आप, एक चम्मच, एक लीटर पानी में डाल के महीने में एक बार आप डाल दिया करें। तो इससे आपको बहुत फ़र्क दिखेगा, फ्लावरिंग भी बहुत होगी आपके प्लांट में, कलर भी बहुत सुंदर आएगा, साइज़ भी बड़ा होगा। मुझे तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है तो इसीलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो यही आज का हमारा प्लांट वीडियो था फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पोर्चुलाका का प्लांट कटिंग ऐसी लगा दी है, इसमें ड्रेन ड्रेनेज होल बिल्कुल भी नहीं है, ये कप बिल्कुल जैसा रहता है उसी तरह का है, बस ऊपर से थोड़ा सा चटक गया था, टूट चुका है, तो बिना ड्रेन ड्रेनेज होल के ही मैंने इसमें लगा दिया, फिर भी इसकी ग्रोथ इसमें अच्छे से हो रही है। बस यही दिखाने के लिए मैंने आप लोगों के सामने ये रखा हुआ था फ्रेंड्स। तो यही आज का हमारा वीडियो था, आई होप अच्छा लगा होगा। लगा हो अच्छा तो ज़रूर लाइक और शेयर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में friends, till then bye, take care.